सेफा क्लास 200 के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। इन टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी जानेंगे। इसके अंदर आपको जो साल्ट कॉम्पोजिशन फार्मूला देखने के लिए मिलता है, ये जो मिलता है ये आपके किस किस हारी बीमारी में काम आ जाता है, इसके बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास जो है वो है सेफा क्लास दो सौ है, जो कि आपको मैनकाइंड का देखने के लिए मिल जाता है। और मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके सिवा आपको कोई भी इसके अंदर दवाई देखने के लिए नहीं मिलती है। इसके अंदर आपको जो मिलती है वो Cefixime आपको 200 सौ एम जी के अंदर दवाई देखने के लिए मिल जाती है। इसके सिवा आपको कोई भी अदर मेडिसिन इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिलती है। तो ये जो है ये एक एंटीबायोटिक टैबलेट है जो आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होने वाली दिक्कत परेशानियों में काम आ जाते हैं। बैक्टीरियल की ग्रोथ को आपकी बॉडी में होने से रोकते हैं। और जैसे कि आपके कहीं पर भी, जैसे आपके बच्चे हैं उनके फोड़ा फुंसी हो जाना, सात आठ साल, जैसे छः सात आठ साल के आपके बच्चे होते हैं उनके फोड़ा फुंसी हो जाना, कहीं गंदे पानी में खेल लेते हैं किसी भी वजह से उनके हाथ पाँव पे पीठ पे कहीं पर भी फोड़ा फुंसी हो जाता है, तब इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। या आपके जैसे कि कान पे इन्फेक्शन, नाक में इन्फेक्शन या आपके गले में इन्फेक्शन हो जाता है, मूत्रपात में इन्फेक्शन हो जाता है, तब भी आप इस दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये एक एंटीबायोटिक टैबलेट है जो कि आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होने वाली दिक्कत परेशानियों में काम आ जाती है। और इस बात का आप ध्यान रखना कि इनको आप दांत खाज खुजली के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो फंगल इन्फेक्शन होता है। ओके, अगर आपके जैसे कि कान में, आँख में, नाक में और गले में इन्फेक्शन हो जाता है, मूत्रपात में इन्फेक्शन हो जाता है, आपके बच्चों के फोड़ा फुंसी हो जाता है, तब आप इस दवाई को इस्तेमाल कर सकते हैं। या आपके इन सब चीज़ों में काम आ जाती है। और मैं आपको कंसल्ट करूंगा, अगर आप इस दवाई को इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप अपने किसी भी करीबी डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उनसे पूछ लें, उनसे पता कर लें और उनके सलाह से ही अपने डोजेस रखें, क्योंकि अगर वो आपकी कंडीशन के हिसाब से ही आपको डोजेस बताएंगे। ओके।